सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल Study Stars को और लेटेस्ट video के लिए इस बेल आइकन को क्लिक कीजिए।
हेलो स्टूडेंट, मैं दीपेश केसरवानी आपको अपने इस YouTube channel Study Stars में chhattisgarh से संबंधित video प्रोवाइड करता हूं। देखिए, हम लोग देख रहे थे hostel warden exam के question paper का answer, जो कि आपका 2014 में हुआ था। कंप्यूटर के क्वेश्चन को हमने कंप्लीट कर लिया था। आज हम लोग देखने वाले हैं सामान्य hindi के क्वेश्चन। तो देखिए, अगर आपने कंप्यूटर के क्वेश्चन के answer नहीं देखे हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, वहां जाकर आप देख सकते हैं। तो इस video को देखने के बाद आप उस video को जरूर देखिएगा। तो चलिए देख लेते हैं। Hindi में 10 क्वेश्चन था और ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट भी है आपके लिए, क्योंकि ये आपके एग्जाम में रिपीट होते हैं। जैसे कि देखिए क्वेश्चन नंबर 51 है, Hindi वर्णमाला में स्वरों की संख्या कितनी है? तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा 11। तो ये क्वेश्चन अभी आपके पटवारी के एग्जाम में पूछा गया था। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि cg vyapam के जो क्वेश्चन है वो रिपीट होते हैं। यहीं पर देखिए 56 नंबर का क्वेश्चन, एकाएक कौन सा समास है? तो एकाएक में कौन सा समास है? अव्ययीभाव समास। ऑप्शन नंबर सी इसका answer होगा। आगे बढ़ते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर अब 52 है, उस्ताद का पर्यायवाची है। तो उस्ताद क्या होता है? जो किसी कार्य में निपुण हो, दक्ष हो या फिर गुरु हो। तो उपरोक्त सभी यहाँ पर answer हो जाएगा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 57, उल्लंघन में कौन सा उपसर्ग लगा है? तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा उत। उत प्लस लंघन, तो लंघन हो जाता है, तो उत उपसर्ग लगा है उल्लंघन शब्द में। फिर देखते हैं हम लोग आगे, क्वेश्चन नंबर 53 है, निम्नलिखित में से सही वर्तनी चुनिए। तो गृहिणी जो है यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी वो सही वर्तनी है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 58, छ त्र ज्ञ इनमें से क्या है? तो छ त्र क्या है? एक संयुक्त व्यंजन है। याद रखिएगा ये क्वेश्चन भी कई बार रिपीट हुआ है। फिर है क्वेश्चन नंबर 54, गौण शब्द का सही विलोमनार्थी चुनिए। तो ऑप्शन नंबर बी मुख्य होगा, गौण का विलोम शब्द मुख्य होगा। 59 नंबर का क्वेश्चन है, सर्वाधिक अधिकार प्राप्त शासक, इस वाक्यांश के लिए सही शब्द का चयन कीजिए। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, अधिनायक को कहा जाता है सर्वाधिक अधिकार प्राप्त शासक। आगे बढ़ते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर 55 है आपका, इनमें से कौन सा शब्द बहुवचन में प्रयुक्त होता है? तो अक्षत, ओठ, प्राण, ये क्या है? सभी बहुवचन में प्रयुक्त होते हैं। फिर है क्वेश्चन नंबर 60, निम्नलिखित में से स्त्रीलिंग शब्द चुनिए। तो आलम, अकाल और आश्रम जो है वो पुल्लिंग शब्द है, तलवार जो है यहाँ पर स्त्रीलिंग शब्द है।
तो आप देख सकते हैं कि जो question paper है उस पर किस किस टॉपिक से क्वेश्चन पूछा गया है। यहाँ पर लिंग से पूछा गया है, यहाँ पर आपके विलोमार्थी शब्द मतलब पर्यायवाची और विलोम शब्द से पूछा गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं आगे यहाँ वर्ण से पूछा गया है, वर्तनी से पूछा गया है, पर्यायवाची पूछा गया है और यहाँ पर देखिए आप समास से पूछा गया है। तो इससे आप समझ सकते हैं कि किस टॉपिक से ज़्यादातर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो 10 ये क्वेश्चन थे जो कि आपके hostel warden 2014 के एग्जाम में पूछे गए थे। देखिए हम लोग आपको टॉपिक वाइज आंसर बता रहे हैं। इसके बाद हम लोग इंग्लिश का आंसर देखेंगे, उसके बाद मैथ्स का, मैथ्स का पूरा सॉल्यूशन देखेंगे। तो आगे इसी प्रकार हम पढ़ते चले जाएंगे। तो अगर आपको ये video पसंद आया हो तो इस video को आप।